A very warm welcome to all of you बच्चों इन Jobdetector. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सर्कल, तो आज बहुत ही मज़ा आने वाला है इस सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए। चलिए शुरू करते हैं विद द फर्स्ट क्वेश्चन। ये रहा हम लोग का पहला सवाल। ये पहला सवाल कहता है the area of the circle is 154 centimetre square, the radius of the circle is. तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि एरिया ऑफ सर्कल यहाँ पे दिया, यानी कि क्षेत्रफल जो है सर्कल का वो यहाँ पे one fifty four, fifty four centimetre square दिया है, और रेडियस यहाँ पे सर्कल का जानना है। रेडियस जिसको कि त्रिज्या बोलते हैं आप लोग हिंदी में, तो यहाँ पे त्रिज्या होता है। तो ठीक है, एरिया ऑफ सर्कल हम लोग पहले तो लिख लेते हैं क्या होता है। एरिया ऑफ सर्कल हम लोग जानते हैं, एरिया ऑफ सर्कल, ठीक है। एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर ये होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग का एरिया दिया है 154, ठीक है, और इसका वैल्यू है twenty two by seven R square, ठीक है। तो यहाँ पे ये इधर चला जाएगा, one fifty four into seven by twenty two R square. इसको जब सॉल्व करेंगे तो आर स्क्वायर हो जाएगा इक्वल टू फोर्टी नाइन, और वन आर का वैल्यू हो जाएगा सेवन सेवन फोर्टी नाइन, तो सेवन सेंटीमीटर। तो हम लोग का त्रिज्या निकल गया है रेडियस, यानी कि seven centimetre. Option number A इसका आंसर है। अब अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ओके, तो ये है हम लोग का अगला सवाल। ये कह रहा है कि if the angle of sector is 60 degree, radius is 3.5 centimetre, then the length of the arc is. तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि हम एग्जांपल देके बताते हैं, जैसे कि एक, एक सर्कल है, ठीक है, और उस पर क्या है कि एक एंग मतलब सेक्टर बना हुआ है। सेक्टर को कहते हैं त्रिज्य खंड, ठीक है, त्रिज्य खंड कहते हैं सेक्टर को। ये ऐसा होता है पिज़्ज़ा का शेप का, और यहाँ पे ये कह रहा है कि यहाँ पे ये जो है एंगल इसका वो 60 डिग्री है, ठीक है, यहाँ पे 60 डिग्री एंगल है, और जो रेडियस है, रेडियस यानी कि ये जो पोर्शन है ये 3.5 सेंटीमीटर दिया है, ठीक है। रेडियस यानी कि त्रिज्या, त्रिज्या क्या दिया है 3.5 सेंटीमीटर, यहाँ पे ये भी 3.5 है, ठीक है। और जो लेंथ है ऑफ आर्क, ये, ये जो पोर्शन है इसको आर्क कहते हैं, ठीक है, इतना, तो ये हम लोग को निकालना है, ठीक है। तो लेंथ मतलब लंबाई पूछ रहा है आर्क का ऑफ सेक्टर, मतलब कि त्रिज्य खंड। तो यहाँ पे लेंथ ऑफ आर्क क्या होता है, लेंथ यानी कि जो लंबाई है ऑफ किसका, त्रिज्य खंड का, यानी कि एरिया ऑफ सेक्टर, सेक्टर को त्रिज्य खंड कहते हैं, ठीक है, हिंदी से। ओके, तो अब आप लोग समझ रहे होंगे, हिंदी वाले बच्चे को भी समझने में थोड़ा सा इजी पड़ रहा होगा। तो इसका फॉर्मूला होता है थीटा बाई थ्री सिक्सटी, ठीक है, इंटू टू पाई आर, ठीक है। तो यहाँ पे थीटा हम लोग का दे रखा है सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी लिख देते हैं यहाँ पे, बाई थ्री सिक्सटी Two into twenty two by seven और रेडियस हम लोग का दिया है थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। ओके, सिक्स सिक्स से कट जाएगा। ओके, तो ये सबको पूरा काट, जब हम लोग मतलब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर सी में है, ये इसका आंसर है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं अब। ओके, तो ये रहा कि the area of quadrant of a circle whose circumference is 22 centimetre is. तो यहाँ पे कह रहा है कि एक क्वाड्रेंट है, एक मतलब सर्कल बना है, उसका क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट यानी कि चतुर्थांश, ठीक है, चतुर्थांश को क्वाड्रेंट कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये शायद एरिया ऑफ क्वाड्रेंट निकालना है, यानी चतुर्थांश निकालना है, जिसका जो सरकमफेरेंस है यानी कि परिधि जो है वो 22 सेंटीमीटर है। तो इसको हम बताते हैं कि कह रहा क्या रहा है, क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। एक ऐसे एक सर्कल है, ठीक है, और क्वाड्रेंट यानी चतुर्थांश किसको कहते हैं, मतलब एक जो सर्कल होता है वो मतलब उसका जो चार पार्ट होता है ना वो मतलब इक्वल होता है ऐसे, तो इसको क्वाड्रेंट कहते हैं, ठीक है। क्वाड्रेंट, ये पोर्शन क्वाड्रेंट, ठीक है, तो क्वाड्रेंट होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में दिया रखा है कि ये सरकमफेरेंस जो है, ये, ये जो ये आउटर पोर्शन है ये इसका सर्कल का, ये सरकमफेरेंस दिया है 22 सेंटीमीटर, ठीक है। तो पहले हम लोग इसका रेडियस निकाल लेते हैं क्योंकि सरकमफेरेंस दिया हुआ है। तो सरकमफेरेंस यानी कि परिधि, तो सरकमफेरेंस इक्वल टू क्या होता है, टू पाई आर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे 22 दिया हुआ है, 22 सरकमफेरेंस दिया है, two twenty two by seven into मतलब आर, ठीक है। तो यहाँ पे 22 से 22 कट गया, तो आर इक्वल टू ये हो जाएगा सेवन बाई टू, ठीक है। आर हम लोग का निकल गया सेवन बाई टू, यहाँ पे लिख के रख लेते साइड में R equal to seven by two, okay. तो यहाँ पे कह रहा है कि area of quadrant of a circle यानी कि, अ, यानी कि चतुर्थांश निकालना है वो एक वृत्त का, यानी कि एक सर्कल का जो है चतुर्थांश निकालना है, ऐसे इसका एरिया पता करना है, ठीक है। तो यहाँ लिख देते हैं area of quadrant of circle, ठीक है। तो ये होता है, क्या होता है, pi R square theta by three sixty, ठीक है। तो यहाँ पे ये थीटा का वैल्यू कितना दिया है, ये जो है होता है क्वाड्रेंट ऐसे होता है, तो ये तो 90 डिग्री होता है, ठीक है, 90 डिग्री होता है। हम और एक बार दिखाते हैं, जैसे कि एक सर्कल है ऐसे, ठीक है, और यहाँ पे ऐसे क्वाड्रेंट है, ठीक है, यहाँ पे जैसे क्वाड्रेंट दिया है तो ऐसे जो है, तो यहाँ पे इक्वल होता है, अच्छा से नहीं बना, तो यहाँ पे ये 90 डिग्री होता है, तो यहाँ इसलिए थीटा का वैल्यू 90 हम लोग लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ वैल्यू पुट कर देते हैं, ठीक है, twenty two by seven, radius, radius हम लोग का सेवन बाई टू है, सेवन बाई टू लिख देंगे, दो बार लिखना पड़ेगा इसको, इधर इधर जगह नहीं, इधर लिखते हैं, twenty two by seven, radius हम लोग निकाल दिए थे सेवन बाई टू, परिधि जो था सर्कल का दिया था उसी से हम लोग मान इसका मतलब निकाल लिए थे, seventy seven, seven by two हो गया। और थीटा का वैल्यू कितना है 90 यहाँ पे दिया है, तो यहाँ पे नाइन, नाइन जीरो लिख देंगे, और बाई थ्री सिक्सटी है तो थ्री सिक्सटी नीचे में लिख देंगे। जब इसको आप लोग सॉल्व करेंगे, ये टोटल, टोटल इस एरिया को जब आप सोल्व, सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा seventy seven by eight centimetre square, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर डी में इसका आंसर है, तो ये इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। ओके, ये रहा हम लोग का अगला सवाल। ये क्वेश्चन कह रहा है कि if zero is the angle in degree of a sector of a circle of radius B then the area of sector, ठीक है। तो यहाँ पे सेक्टर, एरिया ऑफ सेक्टर का पूछ रहा है, यानी कि सेक्टर मतलब क्या, त्रिज्यखंड होता है, इसको सेक्टर को त्रिज्यखंड कहते हैं, ठीक है, सेक्टर को त्रिज्यखंड कहते हैं। और यहाँ पे दिया हुआ है एंगल जो है सेक्टर यानी त्रिज्यखंड का जो एंगल है वो ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो डिग्री नहीं होगा क्योंकि ज़ीरो डिग्री तो एंगल होता ही नहीं, यहाँ थीटा हो जाएगा ये, ठीक है, ये थीटा है। If angle of in degree जो है त्रिज्यखंड का वो थीटा दिया हुआ है, यहाँ पे थीटा मानेंगे, ज़ीरो यहाँ पे नहीं हो सकता, ज़ीरो होगा तो फिर कोई एंगल ही नहीं बनेगा। और यहाँ पे सर्कल ऑफ रेडियस, रेडियस यानी त्रिज्या, त्रिज्या क्या दिया है, भी, भी है। Then area of sector is, तो एरिया ऑफ सेक्टर यहाँ पे रेडियस मतलब त्रिज्या दिया है भी और थीटा जो एंगल है वो दिया है थीटा, ठीक है। तो एरिया ऑफ सेक्टर क्या होता है, एरिया ऑफ सेक्टर क्या होता है, ये होता है pi square theta by three sixty होता है, ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आर की जगह वी दिया है तो यहाँ पे वी स्क्वायर हो जाएगा, pi R S, sorry R बोल रहे, यहाँ V square theta by three sixty. Okay, तो इसका ऑप्शन है नहीं, भी तो किसी में भी नहीं है, आर ही दिया हुआ है, यानी कि यहाँ पे भी की जगह भी आर ही होगा, ठीक है। रेडियस को आर कंसीडर करेंगे तब जाके ऑप्शन में हम लोग का सही आएगा, तो यही इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ये तो फॉर्मूला ही हो गया एरिया ऑफ सेक्टर का, तो ये इसका सही आंसर है। ओके, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
ओके, तो ये रहा अगला सवाल। ये अगला सवाल कहता है कि a horse is tied to peg at one corner of a square shaped grass field of side 15 meter by mean of a 7 meter long rope. The area of that part of the field in which the horse can graze is. तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक हॉर्स है, ठीक है, एक हॉर्स है, एक मिनट ये क्वेश्चन पूरा दिख नहीं रहा। एक हॉर्स है, ठीक है, और वो हॉर्स क्या है कि बंधा हुआ है किससे, एक पेग यानी कि खूंटी से, of one corner of a square shaped grass field, जिसका एक मतलब कि स्क्वायर टाइप का एक फील्ड है। एक हम डायग्राम बना के आप लोगों को बताते हैं। ऐसे एक स्क्वायर है, ठीक है, स्क्वायर इसको बोलते हैं जिसका चारों साइड इक्वल होता है। तो वो जो साइड दिया है इसका फिफ्टीन मीटर है, फिफ्टीन मीटर, ठीक, अरे ओके, फिफ्टीन, फिफ्टीन मीटर है, ठीक है, इसका साइड जो है फिफ्टीन मीटर है, ठीक है। और कह रहा है कि means of seven metre long rope, तो इससे वो क्या है कि सेवन मीटर लॉन्ग रोप से वो बंधा, यानी कि एक कोई आ, मतलब एक हॉर्स है और वो यहाँ से मतलब बंधा हुआ है यहाँ एक रस्सी से, तो ये जो है इसी एरिया तक ही वो मतलब चर सकता है, ठीक है। तो जिस एरिया तक चर सकता है उसी का हम लोग को ये निकालना है, क्या एरिया निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सेवन मीटर लॉन्ग रोप है, यहाँ पे जो बंधा हुआ है सेवन मीटर, तो इसका जो ये तो रेडियस ही हो जाएगा एक तरह से, तो यहाँ पे सेवन मीटर लिख देते हैं, ठीक है। तो, तो एरिया जिस पार्ट में वो जो आ, मतलब ग्रेज कर रहा है, यानी कि चर रहा है जो घोड़ा, उस एरिया को निकालते हैं। तो दी एरिया लिखते हैं, area of, area of the part, part in which, जिसमें कि हॉर्स क्या करता है, हॉर्स ग्रेज, ठीक है, ग्रेज लिख देते हैं, ठीक है। तो एक तो ये तो सर्कल का वन फोर्थ कह सकते हैं, एक चौथाई हिस्सा है, तो सर्कल का एक चौथाई हम लोग कर देते हैं, तो वन फोर्थ ऑफ, और एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है, ये होता है ये फॉर्मूला, ठीक है। तो अब इसका वैल्यू पुट करते हैं वन बाई फोर पाई का ट्वेंटी टू बाई सेवन, ठीक है, और यहाँ सेवन मीटर इसका लंबाई जो था, ये घोड़ा जिससे बंधा है वो रेडियस ही है, तो इसको सेवन मीटर से बंधा है तो सेवन को दो बार लिख देंगे, सेवन सेवन कटा, ये दो टाइम में कटा, ये हो गया seventy seven by two metre square, ये आंसर।